All right and welcome to all. इस वीडियो में हम जानेंगे uksssc द्वारा जो रिसेंट Uttarkhand 2020 के Job Notification को रिलीज कर दिया गया है। ना बहुत सारे विभागों में, जैसे समाज कल्याण विभाग यानी कि सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट, samiksha adhikari जिसमें आप RO ARO बनते हैं उस पोस्ट तक जाते हैं, अधीनस्थ सेवा यानी कि सबॉर्डिनेट सर्विस सिलेक्शन कमीशन में बहुत सारे पोस्ट रिलीज हुई हैं अलग अलग डिपार्टमेंट में। सबसे पहले मैं आपको ये जानकारी दे दूं कि सभी पोस्ट के लिए सिर्फ एक ही पेपर होगा, एमसीक्यू बेस्ड होगा, दो घंटे का पेपर होगा। आपके मेरिट के बेसिस पर आपको ये डिफरेंट डिफरेंट जो पोस्ट हैं वो दी जाएंगी अलग अलग डिपार्टमेंट में। वो अपने अपने जो लेवल की salary होती है, लेवल फाइव है, लेवल सिक्स है, लेवल टू है, लेवल फोर है, उसके बेसिस पर आपकी जितनी अच्छी रैंक होगी आपको उतनी अच्छी पोस्ट मिलेगी। मैं सबसे पहले ये बताना चाहूँगा कि Uttarkhand जो स्टेट का इलेक्शन कमीशन में है वो डिपार्टमेंट, अगर किसी की रैंक वन से लेके टू या थ्री फोर फाइव तक आई तो स्टेट इलेक्शन कमिश्नर में आपको वो पोस्ट मिलेगी। एक ही पोस्ट है तो रैंक वन तो उसी के लिए होगी। तो अलग अलग पोस्ट में, यानी कि कहने का मतलब क्या है, अलग अलग डिपार्टमेंट के जो अलग अलग पोस्ट हैं, आप जिस बेसिस पर आपकी रैंक डिसाइड होगी, एमसीक्यू में जितने अच्छे मार्क्स होंगे उस बेसिस पर आपको पोस्ट मिलेगी। नाउ अब डिस्कस कर लेते हैं कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको जानने की ज़रूरत है कि किस किस डिपार्टमेंट यानी कि किस किस विभाग में पोस्ट आई हैं। जैसे समाज कल्याण में यानी कि सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट में सहायक समाज कल्याण अधिकारी, छात्रावास अधीक्षक, निर्वाचन आयोग, ये इलेक्शन कमीशन, Uttarkhand का जो इलेक्शन कमीशन है, स्टेट का इलेक्शन कमीशन है, उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पोस्ट है सहायक samiksha adhikari, जिससे रिव्यू ऑफिसर भी बोला जाता है। अधीनस्थ सेवा चयन में यानी कि ट्रिपल एस सी में सहायक samiksha adhikari है, फिर डाटा एंट्री ऑपरेटर हैं। पंचायती राज विभाग में ग्राम पंचायत विकास अधिकारी के लिए अब बहुत सारी ऐसी पोस्ट हैं जिसमें कुछ ऐसे सर्टेन कंडीशन दी हैं कि आपको ट्रिपल एस सी मैंडेटरी होगा, ठीक है। वो सभी में नहीं है, बट किस किस पोस्ट में वो अभी मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा, बट ओवरऑल ये जान लो कि अलग अलग विभागों में ये पद आए हैं। ओके, now Gram vikash adhikari है, ग्राम panchayat adhikari हैं, इन सभी में पोस्टें आई हैं, तो एक अच्छा मौका है। सबसे पहले मैं ये बता देता हूँ, जो सब जानना चाहते होंगे कि आवेदन कब से प्रारंभ होंगे। आवेदन की तिथि है दस नवंबर 2020, यानी कि जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ अभी बज रहे हैं, अगर टेक्निकली मैं बात करूँ तो अभी साढ़े बारह बज रहा है, ठीक है, रात का, पर वो सुबह हो चुकी है, यानी कि आठ नवंबर को ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। I think आपको ये आठ नवंबर की सुबह तक आपको मिल जाएगी, वैसे मैं अभी ये अपलोड कर दूंगा। ओके, now दस नवंबर को यानी कि आज से दो दिन बाद आप ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकते हैं। अंतिम तिथि है चौबीस दिसंबर 2020 तक, और मोस्ट एक्सपेक्टेड जो एस्टिमेटेड टाइम बताया गया है आयोग के द्वारा वो है मई 2021 में। जितनी भी चीज़ें होंगी, चाहे डेट है, जो syllabus है वो सब इसी पे डिपेंड होगा। ओके, ओवरऑल मैं बात करूं सभी विभागों में अगर पद की तो टोटल कुल पद हैं आठ सौ चौवन, ठीक है, कितने हैं? आठ सौ चौवन हैं। और सभी को अगर मैं डिवाइड करूंगा एज ए कैटेगरी बेसिस पे तो समाज कल्याण अधिकारी के लिए पैंतीस हैं, छात्रावास अधीक्षक के लिए तीन हैं, ठीक है, सहायक samiksha adhikari के लिए दो पद हैं। तो ऐसे ही मेरिट के बेसिस पर आपको ये होंगे। ऐसा नहीं होगा कि सबके लिए अलग अलग एग्जाम होंगे, यानी कि आप ग्राम पंचायत विकास अधिकारी के लिए दे रहे हैं तो अलग पेपर आएगा, नहीं, सभी के लिए क्वेश्चन पेपर सेम होगा, but depend upon your merit आपको असाइन किए जाएंगे अलग अलग डिपार्टमेंट। ओके, आपने ओ टी आर ऑलरेडी बना चुके होंगे, बट यहाँ पर अभी थोड़ा सा और ज़्यादा इसको पहले कॉम्प्लेक्स मेथड था इनका आयोग का कहना है, तो ओ टी आर फिर से बनाना होगा। हालांकि यूज़र नेम आपका सेम रहेगा। आपको अगर आपसे नंबर या ईमेल आईडी पूछी जाएगी तो आप साइबर कैफ़े या खुद से भी घर में भर सकते हैं, ठीक है। आपको पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा, पुराना पासवर्ड हो सकता है, वो भी चीज़ें हैं, ठीक है। जो एग्ज़ाम है ऑफलाइन भी हो सकता है, ऑनलाइन भी हो सकता है, बट मोस्ट प्रोबेबल आपसे ऑफलाइन ही पेपर पूछा जाएगा, क्योंकि Uttarkhand का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है या आयोग के पास इतने रिसोर्सेज नहीं हैं कि आपसे आपके लिए वो ऑनलाइन एग्ज़ाम करवा सकें, बट ऑफलाइन ही ये पेपर होगा मोस्ट प्रोबेबल, ठीक है। एट द एंड जो एसएमएस और ईमेल जो आप प्रोवाइड कराएंगे उसके बेसिस पर आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। अब बात कर लेते हैं, ये तो थी कब पेपर होना है, कितने पोस्ट हैं। अब मैं एक एक करके जो मोस्ट इम्पोर्टेंट पद हैं इसमें पोस्ट हैं उसके बारे में डिस्कस कर लेता हूं। समाज कल्याण अधिकारी के बारे में बात करें तो कुल पद पैंतीस हैं। विभाग क्या है? सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट, सहायक समाज कल्याण अधिकारी है, ठीक है। सामान्य के लिए इक्कीस पद हैं और इसमें salary भी अच्छी हो रही है। आप जैसे ही सिलेक्शन होंगे, इनिशियल में फ्रेशर के रूप में जाएंगे तो करीबन उनतीस हज़ार दो सौ से स्टार्ट होगा और एट द एंड जब आप प्रमोशन होते रहेंगे, प्रमोट होते रहेंगे तो बयानबे हज़ार तीन सौ salary तक आपकी जाएगी। नॉन गैजेटेड है, यानी कि अराजपत्रित है, स्थायी है, अंशदायी पेंशन युक्त है। शैक्षिक अर्हता हम लास्ट में डिस्कस करेंगे, बट जितनी भी पोस्ट मैं अभी बारे में बात कर रहा हूँ सभी में ग्रेजुएशन मैंडेटरी है, यानी कि जितनी भी पोस्ट होंगी आपके पास स्नातक की डिग्री है तो आप तभी इसको भर सकते हैं, ठीक है, ग्रेजुएशन। ओके, नाउ दूसरा है छात्रावास अधीक्षक, कुल पद तीन हो सकते हैं, समाज कल्याण सेमी डिपार्टमेंट है, सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट। आपको मैंने पहले ही क्लियर कर दिया है कि सभी के लिए एक ही टेस्ट होगा, आपके मेरिट के बेसिस पर ये टेस्ट दिए जाएंगे। जैसे इस पर salary है लेवल पाँच की उनतीस हज़ार दो सौ सेम है, ठीक है। सहायक samiksha adhikari कुल एक पद है। मैं कहूँगा कि सबसे अच्छी अगर पोस्ट है तो ये है, जो बड़े खिलाड़ी बनना चाहते हैं या बड़े बड़े खिलाड़ी होंगे वो राज्य निर्वाचन आयोग के लिए टारगेट करेंगे। सिंपल सी बात है, कोई भी ये नहीं चाहेगा सेम पेपर है तो अच्छी मेरिट लाएगा तो अच्छा उसको पोस्ट मिलेगा। तो सबसे अच्छी पोस्ट अगर मैं बोलूँ पूरे Uttarkhand में जो बड़े खिलाड़ी टारगेट कर रहे हैं इस पूरी वीडियो को देखने के बाद, तो कुल पद एक है सहायक samiksha adhikari. कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं कि बड़े खिलाड़ी आप बनना चाहते हैं या नहीं, ठीक है, क्योंकि ओवरऑल अब आपके पास देखिए मुश्किल से ही Uttarkhand में पोस्ट आती हैं और ये भी जो थोड़ा सा डिले का इश्यू हर बार होता है। जैसे मई में पेपर होगा तो ज़रूरी नहीं है यार जून जुलाई में ये रिजल्ट अनाउंस कर दें, मई है तो अगले मई तक या जनवरी तक रिजल्ट अनाउंस होगा। बट ये है कि फाइनल सिलेक्शन आता है, लिस्ट आती है और लोगों का सिलेक्शन भी होता है। तो आप ये अभी ये चल रहा है नवंबर, आठ नवंबर, दस नवंबर मान के चलो, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फेब, मार्च, अप्रैल और मई। मई में पेपर हो जाएगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः महीना किसी भी एग्ज़ाम कर, करने को अगर Uttarkhand के बारे में बात करूँ तो इनफ है, बहुत ज़्यादा। सिर्फ अगर मैं बात करूँ यूपीएससी के एग्ज़ाम की, वो भी एक साल लेता है, सिर्फ एक साल लेता है, और उसमें तो बहुत सारे मेंस प्रिपेयर करो, प्रीलिम्स प्रिपेयर करो, इंटरव्यू प्रिपेयर करो। अगर डेडिकेटेडली पाँच महीने आपने अच्छे से मेहनत की और मोस्ट एक्सपेक्टेड ये पेपर होगा ही होगा, ऐसा नहीं। देखिए Uttarkhand में जो रिलीज होती है हालांकि डिले हो जाता है बट पेपर होगा वो फिक्स रहता है, रिजल्ट डिले होता है बट रिजल्ट आएगा वो फिक्स रहता है, ठीक है। तो मैं ये कहूँगा कि आपसे बड़े खिलाड़ी की तरह इसको अप्रोच करो। आपका मेन टारगेट होना चाहिए ये वाला सहायक samiksha adhikari, क्योंकि जब आप इस पोस्ट को टारगेट करोगे तभी आपको जो दूसरे पद हैं वो मुश्किल से मिलेंगे, ठीक है। बट बड़े खिलाड़ी बनना ही है आपको। पैंतीस हज़ार चार सौ से salary इसकी शुरू होगी और एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक ये जाएगी, लेवल छः की salary है, पे स्केल। नाउ मैं क्यों इस पर जोड़ दिया ज़्यादा, क्योंकि आपको मोटिवेशन, देखो salary के बेसिस पर ही मोटिवेशन आती है। हालांकि बाद में आप पोस्ट में लगने के बाद समाज का कल्याण कर सकते हैं, ठीक है, वेलफेयर के लिए आप काम करते हैं, अलग अलग स्कीम जो वल्नरेबल, मोस्ट वल्नरेबल सेक्शन है, मार्जिनलाइज सेक्शन के लोग हैं, उनके लिए आप काम कर सकते हैं अपनी पोस्ट में रह के। बट आपको एक चीज़ एक्साइट करती है, वो क्या है, वो है salary, ठीक है। पैंतीस हज़ार चार सौ से स्टार्ट हो जाएगी। तो ये वाली पोस्ट के लिए आपको अपना टारगेट बनाना है, ठीक है। राज्य निर्वाचन आयोग Uttarkhand का जो इलेक्शन कमीशन है उसके बेसिस पे ग्रेजुएशन है और इसमें कुछ अनिवार्य अर्हता है, हिंदी टंकण। देखिए इसका चार हज़ार यहाँ पर की डिप्रेशन पर आवर है, जिसे के डी पी एच बोला जाता है। तो यहाँ पर देखिए ये तभी होगा जब आप आपका रिटन एग्ज़ाम होगा, उसके बाद ये चेक किया जाएगा। हालांकि इसमें उतना ज़्यादा टफ नहीं है, इसको सोच के इसको टारगेट ऐसा नहीं कि यार नहीं करना, ये चीज़ें हो जाती हैं। जो टाइपिंग टेस्ट है वो बाद में आप कर लेते हैं, बट आप सबसे पहले टारगेट कीजिए जो सब्जेक्ट मेंशन किए गए हैं। syllabus अभी रिलीज हो जाएगा चार पाँच दिन के अंदर, फिर उसके बाद आपको डेडिकेटेडली पढ़ाई करनी है, ठीक है। अपने पाँच महीने इनफ है। सहायक samiksha adhikari कुल पद दो हैं, बड़े खिलाड़ी वाली पोस्ट है ये भी। Uttarkhand अधीनस्थ सेवा चयन ट्रिपल एस सी वाला डिपार्टमेंट और सहायक samiksha adhikari ARO आप कह सकते हैं इसे। पैंतीस हज़ार से ये salary स्टार्ट होगी और एक लाख बारह हज़ार तक जाएगी। विश्वविद्यालय स्नातक इस पर जो ये वाली पोस्ट है उसमें वही है चार हज़ार के डी पी एच यानी कि की डिप्रेशन पर आवर है। Window, internet, M S Word, M S Excel का अच्छा ज्ञान होना चाहिए आपको और तकनीकी ज्ञान भी आपको होना चाहिए और लिखित परीक्षा के बाद ये चेक किया जाएगा, ठीक है, ऐसा नहीं। ओके, नाउ सहायक चकबंदी अधिकारी, ये भी अच्छी पोस्ट है, लेवल सिक्स की salary आपको मिल जाएगी। अराजपत्रित नॉन गैजेटेड है, सभी नॉन गैजेटेड पोस्ट हैं वैसे, कुल चार हैं, ठीक है, सामान्य में ये है। ओके, सूचना एवं लोक संपर्क विभाग, ये भी अच्छा है, एक ही पद है पूरे उसमें, ठीक है। Uttarkhand के बारे में बात करूं, इसका जो पे स्केल है उनतीस हज़ार दो सौ से लेके बयानबे हज़ार तीन सौ तक, अराजपत्रित है, ये भी बड़ा एग्ज़ाम है। ओके, डाटा एंट्री ऑपरेटर, अब इस पर कुछ ऐसी पोस्ट हैं जिसमें कुछ सर्टेन क्राइटेरिया आपको बताई गई है, जैसे स्नातक उपाधि या सरकार द्वारा उसके, जिसमें हिंदी एक विषय रहा हो और माध्यमिक शिक्षा परिषद के इंटरव्यू। देखिए यहाँ पर अगर आप ये वाला भरना चाहते हैं एग्ज़ाम डाटा एंट्री ऑपरेटर, तो बहुत सारे कम लोग इसको टारगेट कर रहे होंगे, बट यहाँ पर पांच पद हैं। इसके लिए एक मैंडेटरी यहाँ पर कंडीशन क्या दी गई है, देखो, उसके समक्ष मान्यता जिसमें हिंदी एक विषय रहा हो और माध्यमिक शिक्षा परिषद की इंटरमीडिएट परीक्षा या सरकार द्वारा मान्यता जिसमें अंग्रेजी एक विषय रहा हो। मतलब ट्वेल्थ आपने किया हो तो उसमें अंग्रेजी विषय होना चाहिए, स्नातक आपने किया तो उसमें हिंदी एक विषय होना ही चाहिए, तो तब आप ये ये वाला पोस्ट भर सकते हो। यानी कि भरना कुछ अलग अलग नहीं है, इस पोस्ट के लिए आपको जिसमें फॉर्म भर रहोगे ना तो अलग से एक कॉलम दिखाई देगा वैसे। ओके now Gram panchayat vikash adhikari कुल पोस्ट दो सौ बयानबे है। आप कहेंगे इतने ज़्यादा क्यों है? सिंपल सी बात है, जितने ज़्यादा जिले होंगे उसके बेसिस पर पोस्ट कैटेगराइज की गई है। ओके नाउ ये तो सिलेक्शन के बाद ही पता चलेगा कि किसको किस ज़िले में मिलती है। ऐसा फिक्स नहीं रहता कि यार आप चंपावत से हैं तो मोस्टली आपको चंपावत से मिले, बट वो तो बात की बात है कि आप रिटर्न एग्जाम किस मेरिट के बेसिस पर आपसे बाद में पूछा भी जाता है, अच्छी रैंक हो जाती है तो आपसे पूछा भी जाता है अपने कंपेटेबल के बेसिस पर, ठीक है। अल्मोड़ा है, बागेश्वर है, चमोली है, चंपावत, ठीक है, पांच है चंपावत में। ओके, पर ऐसा फिक्स नहीं है कि यार आप चंपावत से हैं तो आप इसके लिए कम्पीट करेंगे, ये आयोग द्वारा बताया जाता है जनरली, ठीक है। बट मोस्ट प्रोबेबल क्या होगा वो तो बाद में एक और ये अभी notification रिलीज करने वाले हैं उस पर भी लिखा होगा। बट आपको वही है कि हर जगह से कंपटीशन है, पूरे ऑल ओवर Uttarkhand में एक ही टेस्ट होगा, तो ऐसा तो होगा नहीं ना कि यार आप अगर सिलेक्शन आपका तभी होगा जब एक ही रिटर्न एग्जाम के बेसिस पर आप करोगे, एक ही एमसीक्यू है, दो घंटे का पेपर है, सभी Uttarkhand में जितने लोग रह रहे हैं सभी लोग पेपर देंगे, पर ऐसा नहीं होगा कि यार हाँ आप चंपावत से हैं तो चंपावत के लिए एक अलग सा टेस्ट होगा, नहीं, आपको बस यही टारगेट करना है कि इस एमसीक्यू का जो कट ऑफ है मैंने क्लियर करनी है। जब कट ऑफ क्लियर होगी आपका डायरेक्ट सिलेक्शन इस पर हो जाएगा। ओके, नाउ लेवल फोर के बेसिस पे इसकी salary मिलेगी। ग्राम पंचायत विकास अधिकारी के लिए आपको अगर भरना है तो यहाँ पर देखो एक चीज़ यहाँ पर मैंडेटरी की गई है, ग्राम पंचायत विकास अधिकारी के पद पर सीधी भर्ती के लिए यह आवश्यक है कि अभ्यर्थी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक, एक तो ग्रेजुएशन होनी चाहिए, तथा कंप्यूटर संचालन में न्यूनतम ट्रिपल एस सी लेवल का प्रमाण पत्र धारक भी हो। आपको ट्रिपल एस सी की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, ट्रिपल एस सी की ज़रूरत पड़ेगी, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, फिर है सुपरवाइज़र, ये तो सिर्फ केवल महिलाओं के लिए है, चौंतीस पद हैं। आ, उसके बाद मैट्रन केयर हॉस्टल चार्ज, इस पर ज़्यादा डिस्कशन नहीं करूँगा। सहायक स्वागती, ओके, यहाँ पर ये वाला जो पद है देखो लेवल टू की मिलेगी salary, उन्नीस हज़ार से शुरू होगी। यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक अनिवार्य अर्हता है, हिंदी एवं अंग्रेजी भाषा पढ़ने पर लिखने और बात करने की पूर्ण सक्षम रखता हो, क्षमता होनी चाहिए उसके पास। सहायक प्रबंधक उद्योग सत्तर हैं, उद्योग विभाग है, उद्योग निदेशालय है। सामान्य के लिए सैंतीस पद हैं, अच्छी salary है इस पर भी, पैंतीस हज़ार से शुरू होगी, स्नातक है। आ, बाकी यही चीज़ें हैं, ठीक है। और दूसरा दूसरी क्या चीज़ें दी गई हैं, एक तो ग्रेजुएशन ही होनी चाहिए मेन, फिर उसके बाद बाद में ये दिया गया है टेक्नोलॉजी, वस्त्र टेक्नोलॉजी, ग्रेजुएशन हो तो आप भर सकते हैं। फिर उसके बाद Gram vikash adhikari, VDO जिसे आप कहते हैं, विलेज डेवलपमेंटल डेवलपमेंट ऑफिसर, तीन सौ इक्यासी पद हैं, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट के लिए दिए गए हैं। चंपावत के बारे में बात करूँ तो बार, ठीक है, चंपावत में बार ऐसी पोस्ट आएंगी जिसमें Gram vikash adhikari आप बनेंगे। अच्छी salary है, लेवल चार की salary है, विश्वविद्यालय ग्रेजुएशन होनी चाहिए। इस पर कोई ऐसा क्या कंडीशन है? नहीं, वो ग्राम पंचायत विकास अधिकारी के लिए ही था। कितना था? ट्रिपल एस सी मैंडेटरी था। Gram vikash adhikari भरोगे तो आ, उसको भर सकते हो, ग्राम पंचायत विकास अधिकारी भरोगे तो आपको ट्रिपल एस सी ट्रिपल सी आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए जो कंप्यूटर वाला होता है, ठीक है। ओके, सभी के लिए स्नातक है, ग्रेजुएशन है। कुछ चार पद हैं जिसके लिए अलग से कंडीशन बताई गई है, जिसमें जैसे ग्राम पंचायत विकास अधिकारी, इस पर ट्रिपल सी माना माना गया है आपसे। ओके, नाउ अब इन सभी लोगों को क्लब करके टोटल भर्तियां अगर बात करूं तो कुछ 800 समथिंग है, आठ सौ चौवन तक। और देखो सभी एमसीक्यू बेस्ड होगा, एक ही पेपर होगा एमसीक्यू बेस्ड, दो घंटे का होगा, जिसमें जो मोस्ट जो चीज़ें हैं ना वो आपको ये याद रखनी है। देखो सामान्य हिंदी पहला, सामान्य ज्ञान, ठीक है, जनरल नॉलेज, सामान्य अध्ययन, ये भी आपको जनरल स्टडीज़ जिसे कहते हैं। जनरल स्टडीज़ में आप क्या आ सकता है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इंडिया, ठीक है, इंडिया की जो चीज़ें होती हैं वो सब। तो जनरल जीएस जिसे बोलते हैं, पॉलिटी, आपसे मोस्ट एक्सपेक्टेड मैं ये चीज़ें बताता हूँ कि आपको कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पर काम करना पड़ेगा, क्योंकि बड़ी पोस्टें हैं। स्टेट इलेक्शन कमीशन के लिए यार कोई छोटी पोस्ट नहीं है। तो जनरल स्टडी जीएस के पेपर आपको प्रिपेयर करने ही पड़ेंगे, ठीक है। जीएस के चार पेपर होते हैं, जिसमें मैं कहूँगा हिस्ट्री। अब देखो यहाँ पर अंग्रेजी यहाँ पर नहीं लिखी गई है तो अंग्रेजी में इंक्लूड नहीं होगा। तो यहाँ पर डिस्कस क्या किया गया है, तो जीके, जीएस और जीएच जनरल हिंदी, ठीक है। जनरल हिंदी की भी इस पर हम लाएंगे वीडियोस। जीएस की तो पॉलिटी, हिस्ट्री है, इकोनॉमिक्स है, ठीक है, ज्योग्राफी है, ये पता होना चाहिए। ओके, नाउ ये सब चीज़ें हैं। और क्या negative marking होगी? मैं कहूँगा हाँ, सही उत्तर के लिए एक अंक, नेगेटिव के लिए वन बाई फोर आपका यहाँ पर कैलकुलेट किया जाएगा। ओके, और क्या है इस पर इक्कीस वर्ष होना चाहिए, सभी लोगों को इक्कीस वर्ष हो चुके होंगे। आ, किसी को ज़्यादा पंचायत करनी है तो आप ये पर्टिकुलर डेट याद कर लो एक जुलाई दो हज़ार बीस के बेसिस पे, ठीक है, इक्कीस वर्ष होनी चाहिए। देख लो आप कब पैदा हुए हो और एक जुलाई दो हज़ार बीस तक कैलकुलेट कर लो, ठीक है, तो उसके बेसिस पे इक्कीस वर्ष आपको हो जाएंगे। और क्या है इस पूरे notification में पढ़ने के लिए W W triple S C dot U K dot G O V dot in, इसमें आपका भरा जाएगा। ओ टी आर आपको भरना पड़ेगा, ईमेल I D देनी पड़ेगी। कुछ यहाँ पर कंडीशन दी गई हैं कि क्या कितनी आपकी फ़ोटो होनी चाहिए, साइज, स्कैन, हस्ताक्षर आपके लिए जाएंगे, अंगूठे का निशान, ठीक है, आप घर से भरना चाहते हैं साइबर कैफ़े में आपको भर के दे देंगे, ठीक है, ओके। और इसमें कुछ चीज़ें हैं नहीं हैं, बट एट द एंड हम बात क्या करेंगे, क्या सिर्फ syllabus जो notification है वो है, अभी syllabus आया है नहीं आया है, syllabus आएगा I think चार पाँच दिन बाद आपको वेबसाइट में देखने को मिल जाएगा। बट उससे पहले आप सबको पता है जो बेसिक सी चीज़ें हैं वो फिक्स हैं कि आएंगी ही आएंगी। हिंदी, जनरल स्टडीज, जीएस, जिसमें हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी बहुत मोस्ट पॉसिबल है कि उच्च स्तर का पूछा जाएगा। पॉलिटी के बहुत अच्छे से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो पॉलिटी आपको प्रिपेयर करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं कि यार अब आपको थोड़ा सा अच्छे से प्रिपेयर तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि देख कंपटीशन ऐसा है कि बहुत ज़्यादा है, बहुत सारे लोग भरेंगे। और ग्रेजुएशन मोस्ट प्रोबेबल, देखिए इस पर कोई ट्वेल्थ पास नहीं है, ग्रेजुएशन है। और बहुत सारे Uttarkhand में तो बहुत सालों से ही भर्ती नहीं आई है, कंपटीशन ज़्यादा होगा। तो अपने बेसिस पे पहले ही माइंड को ट्रेन कर लीजिए कि अच्छे क्वेश्चन आपसे पूछेंगे, और अच्छे से ही आज से ही दस नवंबर से जिस दिन से आप फॉर्म भरोगे उस दिन से हम वीडियो रिलीज करना भी शुरू करेंगे। कमेंट बॉक्स में बताओ आपको वीडियो चाहिए या नहीं, जिस बेसिस पर आपका कमेंट बॉक्स में रिस्पॉन्स मिलेगा उसके बेसिस पर हम पूरा पाँच मंथ बहुत होते हैं किसी एक, इवन Uttarakhand के ये ट्रिपल एस सी एग्ज़ाम है तो इसके लिए तो इनफ है। यहाँ पर देखो रीजनिंग भी मेंशन नहीं की है कि रीजनिंग आएगी या मैथ्स आएगी, आपको सिर्फ बहुत सारी कम चीज़ें दी गई हैं, कम पेपर हैं, कम सब्जेक्ट हैं, तो उसके बेसिस पर आप क्लियर कर सकते हो, ठीक है। बाकी तो syllabus आने के बाद देखेंगे कि रीजनिंग मेंशन है या मैथ्स मेंशन है। Notification में तो ये लोग तीन सब्जेक्ट डाल देते हैं, बट फिर भी जो मैंडेटरी है वो तो पता चल गया आपको, जीएस, जीके और हिंदी, ठीक है, ये पूछी जाएंगी। इसकी स्टडी मटेरियल जल्दी ही हम रिलीज करेंगे और वीडियो भी डालना शुरू कर देंगे और एक परफेक्ट टाइम टेबल के साथ मैं टाइम टेबल वाली भी वीडियो बनाऊंगा। तो आप कमेंट बॉक्स में बताना कि आपको क्या-क्या ज़रूरत है, किस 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 चीज़ की, सब्जेक्ट क्या क्या है, टाइम टेबल देना है या नहीं। बीच बीच में बहुत सारे notification है। एक और चीज़, अब देखिए टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करनी है, सर्च बॉक्स में आपने टाइप करना है एट the rate Pankaj Bohra, तो आप इसको ज्वाइन कर लेना, क्योंकि यहाँ पर जो मैंने अभी पीडीएफ दी है उसकी शेयर कर चुके हैं हम, ठीक है, ये आपको मिल जाएगी। और जितने भी अब वीडियो notification रिलीज होंगे, ऑलरेडी एक हज़ार लोग हमसे जुड़ चुके हैं, तो आप भी इस जितने भी Uttarkhand के एग्ज़ाम हैं इस ग्रुप से आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, thank you.